हेलो बच्चों, welcome on my YouTube channel the chemistry hub. और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलते रहे। जो भी अपडेट होगी आपको सबसे पहले यहाँ पे मिल जाएगी। हम लोग बात कर रहे हैं JEE Mains 2022 डेट्स के बारे में। तो पहले जो डेट्स थी उनको रिवाइज़ कर दिया गया, रीशेड्यूल किया गया आपके एग्ज़ाम की डेट्स को। उसका रीज़न सबसे बड़ा ये है कि जो सीबीएसई ने डेट्स अनाउंस की थी वो बोर्ड्स की जो एग्ज़ाम डेट्स थी वो क्लैश कर रही थी आपकी जेईई मेंस के साथ, इसलिए जेईई मेंस एनटीए ने जेईई मेंस की जो डेट्स थी उनको रीशेड्यूल कर दिया है। और रीशेड्यूल के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो डेट्स चेंज किए है वो डेट्स और नई डेट जो है वो कौन सी डेट्स आपको दी गई है। चलिए बात करें यहाँ पे कि आपका जो डेट्स था, अगर अपन फर्स्ट सेशन की बात करें JEE Main 2022 session first, तो अर्लियर डेट्स जो थी आपकी वो थी sixteen of April, sixteen of April, seventeen of April, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, यानी ये डेट्स आपकी पहले डेट्स थी अप्रैल के अंदर। अर्लियर जो JEE Mains 2022 का सेशन फर्स्ट था उसकी ये डेट्स थी। अब जो रिवाइज डेट्स यहाँ पे रिलीज़ की गई, रिवाइज शेड्यूल जो, रिवाइज्ड शेड्यूल जो आपका है यहाँ पे वो है twenty one, twenty four, twenty five, twenty nine और मई फर्स्ट। यानी अब जो आपका रिवाइज शेड्यूल और लास्ट जो है वो मई फोर्थ, यानी फोर्थ ऑफ मई को जो होगा आपका वो लास्ट एग्जाम होगा। यहाँ पे जेईई मेंस की जो डेट्स है वो चेंज करी गई है। अराउंड आपको जिन स्टूडेंट्स को मई फोर्थ तक एग्जाम जाएगा उनको अराउंड टेन डेज एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं, यहाँ पे ten to twelve days extra मिलने वाले हैं। तो ये आपके लिए, आप ये बोल लीजिए कि आपके लिए एक एक्स्ट्रा टाइम की तरीके से आपको मिल रहा है। अगर आप सही से चीज़ें मैनेज करके चलते हैं तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये, ठीक है। आगे अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो ध्यान से देखिएगा, as per NTA announcement regarding intimation of city will be made in the month of April and candidates can download admit cards from April second week. यानी जो ये सेशन फर्स्ट था आपका उसी को चेंज किया गया। बाकी जो आपका पेपर टू है is conducted for admission. It is also an eligibility test for JEE Advance which is conducted for admission to IITs. Similarly, paper second is conducted for admission to B.Arch and B planning courses. जो आपका पेपर सेकंड था यानी सेकंड सेशन था उसकी डेट्स एज इट इज़ रखी गई है, उसकी डेट्स के अंदर चेंज नहीं किया गया है। तो जो रिवाइज शेड्यूल है आपका वो फर्स्ट जो आपका सेशन है उसके लिए चेंज किया गया है। तो जो भी अपडेट होगी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। बाकी केमिस्ट्री की वीडियोस भी आपको यहाँ पे रेगुलरली मिलती रहेगी। अगर आपको पसंद आए वीडियो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.